जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका sarthitrishla के साथ। कैसे हैं आप लोग? क्या आपने कभी एक चीज़ को बहुत गंभीरता से लिया है? हमारे जीवन में जाने अनजाने या जानबूझकर या किसी भी तरीके से मिसअंडरस्टैंडिंग के कारण लोग आपको बद्दुआ दे जाते हैं। क्या ये बद्दुआ हमारे ग्रहों को, हमारे जीवन को सच में बर्बाद करती है? क्या इन बद्दुआओं का हमारे जीवन पे दुष्प्रभाव आता है? पहले के ज़माने में ऋषि मुनि बात बात पे श्राप दे दिया करते थे और उन श्रापों से लोगों के जीवन में बहुत बड़े विनाश हो जाते थे। स्वयं ईश्वर भी इस श्राप से मुक्त नहीं रह पाए। मानती हूँ कि आज की दुनिया में वो तप, वो बल, वो त्याग, वो पूजा, वो आराधना नहीं है कि लोग आपको उस किस्म का श्राप दे सकें, पर किसी का दिल दुखाने पर आपको बद्दुआ मिले ये तो होता है। और उस बद्दुआओं का असर कितना लंबा होता है? क्या वो बद्दुआ कुछ समय के लिए होती है और कुछ समय बाद ख़त्म हो जाती है, या वो बद्दुआ लंबे समय तक हमारे घर में, हमारे परिवार में विनाश का कारण बनती रहती है? मैंने बहुत सारी कुंडलियां देखी हैं और बहुत सारी कुंडलियों में एक चीज़ बहुत कॉमन देखती हूँ कि आपकी कुंडली के अंदर अगर 80% चीज़ें आपकी कुंडली और आपके भाग्य के हिसाब से चल रही होती है तो 20% कुंडली आपकी आपके पूर्वजों, आपके बड़े बुजुर्गों के कर्मों के अनुसार चल रही होती है। आपके जीवन में आपके पितरों द्वारा, आपके बड़ों द्वारा करे हुए उनके कर्मों का प्रभाव आपके जीवन पर बहुत विशेष रूप से आता है। तो क्या ऐसा है कि अगर उनको किसी ने कर्ज किया है, उनको किसी ने बद्दुआ दी है, उस चीज़ का असर आपके ऊपर भी चल रहा है? और क्या हम ये कुंडली से पता कर सकते हैं? तो ये बिल्कुल पता किया जा सकता है। कुंडली के अंदर आपका वंश दोष होना, कुल दोष होना, इस चीज़ को साक्षात्कार में दिखाता है कि आपके जीवन में किसी की बद्दुआ या किसी के दिल दुखाने के कारण आपके ऊपर उसका असर आ रहा है और ये आपकी पीढ़ी दर पीढ़ी बढ़ता जा रहा है। अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ है तो आपको क्या करना चाहिए जिससे आपके जीवन से ये बद्दुआ हमेशा के लिए चली जाए और आपकी दुआएं कबूल हो जाएं और आपके जीवन में सुख, समृद्धि, शांति आने लगे।
आपने कभी देखा है शादी के बाद अचानक से आपके जीवन में सब कुछ पलटने लगा, आपके जीवन में यकायक सब कुछ खराब होने लगा? तो क्या कुछ ऐसा हुआ कि किसी की बद्दुआ आपके साथ लग गई? बहुत केसेस में, इवन सच बोलूं तो 99 केसेस में ये पता ही नहीं होता कि कुंडली के अंदर ऐसा कौन सा ग्रह दोष है जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है। पर जीवन में ऐसी घटनाएं घटती तो हैं। इसका कहीं ना कहीं प्रमुख कारण किसी ना किसी के दिल दुखाने पर निकली हुई हाय या बद्दुआ ही होती है। आपके साथ भी अगर ऐसा कुछ है, पता है या नहीं भी पता है, तो भी आप माफ़ी तो मांग सकते हैं। हमें नहीं मालूम फिर भी हम कुछ कर्म ऐसे तो कर सकते हैं जिससे ये बद्दुआएं कट जाएं। तो चलिए, आपकी ये सारथी आज आपको बता देती है कि ऐसी कौन से उपाय हैं जिससे आपके जीवन में आई हुई बड़ी से बड़ी बद्दुआ भी कट जाती है और आपको अपने ईश की, अपने पितरों की, अपने परिवार की, अपने बड़ों का आशीर्वाद, दुआ मिल जाती है। चलिए, आपको क्या करना है? आपको शनिवार वाले दिन एक भोजपत्र के ऊपर अपना नाम लिखना है, अपना गोत्र लिखना है, अपने माता-पिता का नाम लिखना है और उसको आपको फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद आपको एक कटोरी लेनी है जिसके अंदर आपको हल्दी भर देनी है। उसके अंदर आपको ये भोजपत्र दबा के रख देना है। इसके ऊपर आपको एक गोमती चक्र रखना है और साथ में आपको कुछ तुलसी के पत्र रख देने हैं। उसके पश्चात आपको ये सारी सामग्री एक लाल कपड़े से बांधकर किसी मंदिर में जाकर छोड़ आनी है। साथ ही साथ में आपको वहाँ पर खड़े होकर दुआ करनी है, बैठकर नहीं करेंगे, खड़े होकर विनती करेंगे, प्रार्थना करेंगे, दुआ करेंगे कि प्रभु अगर जाने अनजाने में मेरे परिवार से या मेरे परिवार के किसी भी सदस्य से किसी का दिल दुखा हो और उसकी बद्दुआओं का असर हमारे परिवार पर, मुझ पर या आने वाली पीढ़ी पर आने वाला हो तो उसको काट दीजिए, उसे ख़त्म कर दीजिए। महीने में एक बार आप किसी वृद्ध इंसान को अपने हाथ से परोस कर खाना ज़रूर खिलाइए। घर के बाहर का ये वृद्ध इंसान होना चाहिए जिसे आप बैठा कर अपने हाथ से परोस कर खाना ज़रूर खिलाइए। ऐसा करने से भी बड़े से बड़ी बद्दुआ कट जाती है। शनिवार के दिन जो गरीब लोग हैं उन्हें अगर आप दवाइयाँ बांटते हैं तो भी आपके जीवन में सुख समृद्धि आती है, आपके जीवन से बड़ी से बड़ी बद्दुआ हट जाती है। अगर आप नियमित रूप से रोज घर से जाते समय या घर से निकलते समय मंदिर में माथा टेक कर जाते हैं, मंदिर में, मंदिर के द्वार पर उसकी चौखट पर अगर अपना शीश रख कर जाते हैं तो बड़ी से बड़ी बद्दुआ भी आपकी तकदीर से हट जाती है।
ईश्वर का आशीर्वाद अगर मिले तो बड़े से बड़ा श्राप भी कटता है और इंसान को तारने बार बार अवतार लेकर ईश्वर तो आए ही हैं धरती पर। उनके श्रापों को ख़त्म करने ईश्वर ने ना जाने कितने अवतार लिए हैं और इंसान का भला किया है। तो बस अपने ईश के चरण पकड़ लीजिए, यानी कि आपको अपने घर के अंदर अपने ईश के पैरों की फ़ोटो अपने मंदिर में ज़रूर रखनी चाहिए और उसके ऊपर लगातार रोज़ाना कम से कम छः महीने तक आपको चंदन का टीका ज़रूर लगाना चाहिए और एक लाल पुष्प चढ़ाना चाहिए। ऐसा करने से घर में आई बड़ी से बड़ी बद्दुआ कट जाती है। बहुत सरल बातें हैं, जीवन को सुधार देती हैं, बदल देती हैं। पर हम अगर ये छोटे-छोटे काम दिन के एक मिनट दो मिनट निकाल कर कर लें तो सोचिए ना हमारे जीवन से कहाँ जाएंगी सफलता, कहाँ दौड़ेंगी सफलता। हमारे जीवन में सुख समृद्धि आएगी ही आएगी, हमारे ऊपर आशीर्वादों की बौछार होगी ही होगी। चलिए चलती हूँ, फिर आऊँगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं ही जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा। अपना ख्याल रखना बिल्कुल मत भूलिएगा। अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। कमेंट करके नए-नए टॉपिक्स ज़रूर बताते रहिए जिस पर मैं आपसे बात करने चली आऊँ। चलती हूँ, ख्याल रखिएगा, फिर आऊँगी। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।